नमस्कार, मैं हूं संजय सिंह और आप देख रहे हैं UPTAAZANEWS। खबर झांसी से है, जहां 50 फीट ऊंची टंकी से कूदकर छात्रा ने की खुदकुशी। झांसी में बारहवीं की छात्रा ने सुसाइड किया है। होली के दिन छात्रा की चार सहेलियों ने उसके घर से निकल रहे युवक का वीडियो बनाया, फिर उस पर लिखा, ये है प्यार खुलेआम। मैसेज के साथ इंस्टाग्राम पर वायरल कर दिया। जब छात्रा की बदनामी होने लगी तो उसने 50 फीट ऊंची पानी की टंकी से कूदकर जान दे दी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया है। मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। घटना के बाद परिजनों में काफ़ी नाराजगी है। घटना मऊरानीपुर थाना क्षेत्र के एक गांव की है। 18 साल की युवती मऊरानीपुर के निजी स्कूल में बारहवीं में पढ़ रही थी। हाल ही में उसने बोर्ड के एग्जाम दिए थे। रिजल्ट आना अभी बाकी है। एग्जाम खत्म होने के बाद वह घर में रहती थी। मृतक के पिता ने बताया कि सोमवार को होली के दिन मेरी बेटी घर पर थी। गांव का युवक घर पर आया और उसने पानी पिया। पानी पीने के बाद वह घर से बाहर निकला, पीछे से बेटी भी बाहर आ गई। इस दौरान सामने बैठी मोहल्ले की चार लड़कियों ने इसका वीडियो बनाया। इसके बाद एक लड़की ने वीडियो अपने सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। उसमें कमेंट लिखा, ये है प्यार खुलेआम। इस वजह से बदनामी हो रही थी जो मेरी बेटी को सहन नहीं हुई। पिता ने बताया कि लड़कियों ने सोमवार की सुबह वीडियो बनाया, थोड़ी देर बाद उसे सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया। वीडियो वायरल होने के बाद बेटी परेशान रहने लगी। वह शाम को घर से करीब 100 मीटर दूरी पर बनी पानी की टंकी पर चढ़ गई। तब आसपास के लोगों ने उसे मना किया, मगर वह नहीं मानी। बदनामी के चलते बेटी ने 50 फीट ऊंची टंकी से छलांग लगा दी। नीचे गिरने से वह गंभीर रूप से घायल हो गई। तब काफ़ी संख्या में ग्रामीण इकट्ठा हो गए और मुझे सूचना दी। मैं खेत से मौके पर पहुंचा और बेटी को झांसी मेडिकल कॉलेज ले गया। वहां इलाज के दौरान बेटी ने दम तोड़ दिया। छात्रा की मौत के बाद परिजनों ने शव को घर लाए। इसके बाद आज सुबह ग्रामीण व रिश्तेदार जुट गए। पुलिस को सूचना दी गई। मऊरानीपुर पुलिस मौके पर पहुंच गई और जांच पड़ताल शुरू कर दी है। वहीं घटना को लेकर लोगों में गुस्सा है। छात्रा अपने माता पिता की इकलौती बेटी थी। उससे एक छोटा भाई है जो पढ़ता है। माता पिता खेती किसानी करते हैं। एसपी ग्रामीण गोपीनाथ सोनी ने बताया कि 18 साल की लड़की पानी की टंकी से नीचे कूद गई थी। इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है। परिवार की तरफ से तहरीर दी जाएगी तो केस दर्ज करके आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जांच के बाद जो भी तथ्य सामने आएंगे उसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी।